नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस चैनल पर। आज की वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बिल के बारे में, और ये बिल जल्द ही जो Rajasthan Government है वो लाने वाली है। इस बिल का नाम है Rajasthan Minimum Guaranteed Income Bill 2023। यानी कि आप नाम से ही समझ गए होंगे कि इस बिल में क्या कुछ होने वाला है। और अगर ये बिल पास हो जाता है और एक तरीके से सरकार जब इसको इम्प्लीमेंट करेगी तो ये अपने आप में एक अनोखा बिल होने वाला है। भारत में ऐसा पहली बार हो रहा है जो कोई राज्य एक इतनी बड़ी सोशल गारंटीड scheme लेकर आ रही है। तो क्या कुछ है इसमें, क्या क्या इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स रहने वाले हैं, किस तरीके से ये लोगों को फ़ायदे में फ़ायदा पहुंचाएगी, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो को आप पूरा देखिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे एम क्या है इस बिल को लाने का। तो सरकार का कहना है कि जो ये बिल है ये it will provide entitlement based security, social security to support the individual और household with an additional minimum guaranteed income in the form of a guaranteed wage और social security pension. तो social security pension ये guaranteed wage के रूप में एक guaranteed income देने की कोशिश की जा रही है गवर्नमेंट के द्वारा, और ये चाहे कोई हाउस होल्ड हो या इंडिविजुअल हो, उन सब के लिए बेनिफिशियल होने वाला है। अगर हम बात करें इसकी कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स की कि इस बिल में क्या-क्या चीज़ें रहने वाली हैं, तो सबसे पहला इसमें यह है कि all families of the state get guaranteed employment of 125 days every year, यानी कि हर साल 125 दिन का guaranteed employment आपको मिलेगा, यानी कि आपको रोज़गार दिया जाएगा 125 दिन का, है ना। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे पहले अगर आपने एक सेंट्रल गवर्नमेंट की scheme सुनी होगी, महात्मा गांधी नरेगा, है ना, जिसको कि नरेगा भी कहते हैं। तो इसमें क्या था, इसमें 100 डेज़ की guaranteed employment होती थी, लेकिन सरकार ने अब इसको क्या किया है, Rajasthan Government 125 days का जो guaranteed employment scheme है वो लेकर आ रही है, इसके तहत ही ला रही है। इसके अलावा इसमें क्या होगा, the aged, disabled, widows and single women will get a minimum pension of rupees 1000 per month. जो समाज के जो बहुत ही आप कह सकते हैं वंचित वर्ग, जिसमें कि जो aged होते हैं, यानी कि वृद्ध होते हैं, बुजुर्ग होते हैं, disabled होते हैं, दिव्यांग, या कोई विधवा हो गई, या आ, कोई single वुमेन, इनको क्या है, इनको सरकार एक तरीके से minimum pension जो कि हज़ार रुपये per month होंगे वो देने जा रही है, ठीक है। इसके अलावा इसमें ये भी कह रखा है कि ये जो pension है ना, इसको इंक्रीज़ भी किया जाएगा 15% की रेट से। तो 15% की रेट से अगर इसको इंक्रीज़ किया जाता है तो ये बहुत ही बड़ी बात है, क्योंकि जनरली क्या होता है कि अगर आप देखेंगे इन्फ्लेशन जो होता है, आ, मतलब जनरली इंडिया इंडियन इकॉनमी में अगर आप इन्फ्लेशन की बात करें तो मैक्सिमम लिमिट 6% तक आरबीआई मान के चलती है, 2 से 6% का इनका जो एक बैंड होता है इन्फ्लेशन का वो होता है। तो मैक्सिमम आप 6% भी अगर लेकर चलें इन्फ्लेशन, तो उसके हिसाब से हर साल 11% सॉरी नेट जो है वो नौ परसेंट जो है आपको ग्रोथ pension में देखने को मिलेगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट scheme होने जा रही है राजस्थान सरकार की। और इसमें क्या क्या फीचर्स हैं, तो सबसे पहली बात अगर हमें बिल को समझना है तो बिल में ध्यान रखिएगा मेनली थ्री ब्रॉड कैटेगरीज हैं, यानी इस बिल को हम तीन कैटेगरीज में बांट सकते हैं। पहला आप इसको कह सकते हैं right to minimum guaranteed income. Right to minimum guaranteed income में क्या है कि जैसे कि हमने देखा कि इसमें क्या होगा, सबसे पहला तो इसमें हमने देखा 125 डेज़ का आपको Guaranteed Employment मिलेगा। अब ये कैसे मिलेगा, तो इसके लिए ऑलरेडी एक scheme तो चली रही है, महात्मा गांधी नरेगा जो हम आ, देखते हैं, ये रूरल एरियाज़ में होते हैं महात्मा गांधी नरेगा। उसका दूसरा जो राजस्थान का एक अपना एक फ्लैगशिप प्रोग्राम चल रहा है, इंदिरा गांधी शहरी रोज़गार गारंटीड योजना, ये जो है ये अर्बन एरियाज़ के लिए होता है। तो इन दोनों के द्वारा ये कोशिश करेंगे कि जो जैसे कि महात्मा गांधी में तो हंड्रेड डेज़ की बात होती है, लेकिन उसी scheme को के थ्रू ये कोशिश करेंगे कि हंड्रेड की जगह one twenty five days guaranteed employment किया जा सके। इसके अलावा इन्होंने जो सीएम साहब हैं उन्होंने अपने बजट स्पीच में भी कहा था कि जो हंड्रेड डेज़ की जो Guaranteed Employment होती है उसको हम बढ़ा के वन ट्वेंटी फाइव डेज़ कर देंगे। इसके अलावा ये भी है कि इसमें जो हम बात कर रहे हैं right to minimum guaranteed income, इसमें जो भी एलिजिबल कैटेगरीज होंगी, जैसे कि aged हो गया या हमने अभी देखा विडो हो गए, disabled हो गए, इनको मिनिमम वन थाउजेंड जो है pension मिलेगी। ठीक है, तो Minimum Guaranteed Income हो गया। अब हो गया right to guaranteed employment, है ना। Right to guaranteed employment में क्या है कि इसमें आ, सरकार जो है वो कोशिश करेगी कि आपको employment मिले। ठीक है, employment मिलना आपका अधिकार है, चाहे वो आप रूरल हो या अर्बन हो, कहीं भी हो। इसके अलावा state क्या करेगी कि एक ऑफिसर ऑफिस क्रिएट करेगी जो कि जो ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर होते हैं उनके रैंक के बराबर होगा। इनका मेन काम यही होगा कि वो अपने एरिया में जो ये employment scheme है, जो कि कोई भी अगर वहाँ का निवासी अगर वहाँ के जॉब माँगता है, employment माँगता है, तो उनको employment दिलाना विद इन जो टाइम लिमिट है उसके अंदर फिफ्टीन डेज़ जनरली माना गया है कि फिफ्टीन डेज़ में मैक्सिमम हम इनको employment देंगे। तो ये सब कौन देखेगा, एक ऑफिस क्रिएट किया जाएगा जो कि ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर होता है उसके रैंक का होगा, वो ये सारी चीज़ें देखेगा। इसके अलावा एक Guaranteed Social Security जो pension हम अभी पढ़ रहे हैं वो भी इसमें दी जाएगी। इसमें कि हमने जैसा अभी पढ़ा one thousand rupees per month दिया जाएगा और उसको इंक्रीज़ किया जाएगा हर साल, कैसे, पंद्रह परसेंट। हर साल पंद्रह परसेंट कैसे इंक्रीज़ किया जाएगा, पाँच परसेंट जुलाई में बढ़ाया जाएगा और दस परसेंट जो है वो जनवरी में हर साल इंक्रीज़ किया जाएगा। और ऐसा कहा जा रहा है कि इस scheme को एग्जीक्यूट करने के दौरान सरकार पे लगभग ढाई हज़ार करोड़ पच्चीस सौ करोड़ का खर्चा एक्स्ट्रा आएगा। हालांकि ये scheme बहुत अच्छी scheme है जो कि सोसाइटी की बहुत ही जो पिछड़ा वर्ग होता है, जो बहुत ही वंचित वर्ग होता है, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट scheme है। तो देखते हैं सरकार आगे आने वाले समय में किस तरीके से इसको लागू करेगी, ये देखने वाली बात होगी। तो ये अपने आप में भारत का पहला ऐसा मतलब आप कह सकते हैं ऐसी सरकारी योजना बनने जा रही है जो कि Guaranteed Income की बात कर रही है। तो मिलेंगे दोस्तों हम इस अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही रहने वाला है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो ज़रूर लाइक करिएगा। नमस्कार।